festive food recipes में आज हम celebrate करे हैं children's day और आज हम बना रहे हैं children's day special 6 बहुत ही आसान से recipes जो आप छटपट से बना करके तयार कर सकते हैं इस सारी ही recipes बच्चों को बेहत पसंद आती हैं और आप इन्हें बहुत ही सरल तरीके से बना सकते हैं आपको मेरी आज की recipes पसंद आदे हैं तो वीडियो को लाइक शर किजा और इस तरीकी के और बी recipes को दिखने के लिए चानल को जरू सब्सक्राइब जिए तो चलिए शुरू करते हैं इनको बनाना आज की हमारी पहली रेसेपी है चॉकले ट्रॉफल बॉल्स तेके इसको कैसी बनाते हैं इसको बनाने के लिए मैंने आप पर एक हैवी तली की कढ़ाई या फिर पैन ले ले इसमें हम आड़ करेंगे दो चमत जितना बटर बटर को हलका सा मेल्ट हो जाने देंगे उसके बा बिल्कुल लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए ही से पकाना है कुछी दिर बाद आप दीखेंगे इसमें इस तरीके से बबल्स आने लगे है बस इस टाइम पर हम इसमें आड़ करेंगे दो बड़े चमत जितना कोको पाउडर और इसको भी हम फटा-फट से इसके साथ में मिक्स कर लेंगे इसमें देखें कोई लम्स नहीं होने चाहिए सलिए आपको यह बहुत काम कोई करना है गैस का फ्लेम लो रखते हुए ही सारी चीज़ों को कुक करेंगे कोको पाउडर डालने के बाद जब यह अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा इसमें चोड़े बहुत दिख रहे हैं उसके लिए बिल्कुल परिशान मत हो अब उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे आदे कब जितनी डाक कंपाउंड चॉकलेट आप किसी भी ब्रैंड की इसमें इस्तवाल करते सकते हैं बस इस तरह के से चुट चुटे पीसे में कट करके आड़ करना है चॉक जाएगा यानि चॉक्लेट बिल्कुल अची तरह से मेल्ट हो जाएगी हम ग्यास के फ्लेम को बंद कर देंगे और बंद करने के बाद हम इसे एक दूसरी प्लेट पर ट्रांसफर कर लेंगे अब यह मिक्षर काफी ज़्यादा गरम है तो हम इसे 15 मिट के लिए 15 मिट के लि बिल्कुल तयार है आप चाहिने ऐसे एंजोई करें या फिर चाहिन तो उपर से ड्राइफ रूट के साथ में इनको कोट कर सकते हैं या फिर चाहिन तो सूखे नारल के बुरादी में इनको कोट कर लें या फिर चॉकलेट चिप से सजा लें यह बहुत साथा टीस्टी बनत करेंगे पानिमें बॉल आते ओ आते समय हम हैं पर कोछीजें आइड करेंगे जैसे कि आधी छुटी चमब इतना नमक और उसके साथ में हम इसमें आपके एक छुटी चमब इतना ओल्लीव ऑई यह उसी टाल करके मिकस के लिए और इसमें अच्ता discovered पाल आने देंगे जब पानी में अच्छा सा बॉयल दाना शुरू हो जाएगा तब हम इसमें आट करेंगे एक कप जितना पैनी पास्ता मैंने हाँ पर पैनी पास्ता इसके लिए माइक्रोनी भी यूज कर सकते हैं या फिर चाहे तो कोई और डिफरिंट टाइप का पास्ता दाल करके हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको एक बर अच्छी तरह से बॉलने तक पकाएंगे यहां पर हमें पास्ता को पूरी तरह से कोख नहीं करना है बीच में आप चेक कर सकते हैं पास्ता हमारा इस तरीके से पका होना चाहिए यानि कि इसमें थोड़ा सा लेंगे के हवी तरले की कड़ाई जिसमें हम अट करेंगे थोड़ा सा ओलिव ओल चार टीजपून जितना हमें आपका है इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का कटा हुआ प्यास और प्यास को डाल करके इसको बिलकुल लो फ्लेम पर हम हलका सा इस तरीके से सौथे कर ले अब हमारी सारी वेजीश अची तरह से फ्राइ हो चुकी है को हम इक साइड में निकाल लेंगे विसी सेम पैन में हम अट करेंगे एक बड़ी चम्मा जितना बटर बटर हफलका सा मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डालेंगे दो बड़ी चम्मा जितना ओल पर पर पस फ्लॉर दूद डाल देगे, आप दिखेंगे, इस सॉस काफी जल्दी से ठीक होने लगा है, तो बस आप इसे इस तरीके से लगातार चलाती हुए पका लें, अभी सॉस हमारी अची तरह से ठीक होना शुरू हो गई है, कि आसका फ्लेम बिल्कुल रखेंगे, साथ में डालेंगे, बहुत जादा नहीं ठीक करना है, वरना यह एकदम से गाड़ी हो जाती है, तो बस इस टाइम पर हम यहाँ पर आदे कब चितना दूद आट करेंगे, ताकि इसकी कंसिस्टेंजी थूड़ी सी परफेक्ट हो सके, या फिर चाहे तो आप इसकी जगा पानी डाल कर इसे सारे फ्लीवर्स को, तो आप मेरा यह पास्ता है, बनके बिल्कुल रेडी हो, सबसे एंड में, ग्यास के फ्लीम को बंद करने के बाद, हम इसके ओपर थोड़ा सा मौजरला चीज, इसको ग्रेट करके आट करेंगे, यह डालना इसमें बिल्कुल ऑप्शन है, तो चलिए, अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं, थोड़े से औरगेनो और चिली प्लेक्स के साथ में, तो बस यह रेसेपी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है, तो यह डिलिशेस चीजी वाइट सोस पास्ता, सभी बच्चों का फ्रेड विट बनके बिल्कुल तयार है, बढ़ते हैं आज की निक्स रेसिपी की तरफ, अब हम बनाएंगे सभी बच्चों की फेवरेट चॉकलेट पेस्ट्री, वो भी बहुत ही सरल स्टेप्स के साथ में, इसको हमने ओरियो बिस्किट से तयार किया, इसके लिए मैंने लिया है, 240 ग्राम जितने बिस्किट, यानि की इन टोटल 24 ब बना सकते हैं, यानि की कोई फ्लाट तले का बर्तन ले लें, उसको आप इस तरीके से पेपर लगा कर लाइन कर लें, या फिर ओल या मैदा से उसकी डस्टिंग कर लें, तो यह हमारा तयार है, इसको रखते हैं साइड में, अब हमने जो पावडर तयार करके लिया, इसमें इसे उबला हुआ, रूम टेप्टिचर पर रखा हूँ, दूर डाल कर इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, इसका एक बैटर तियार करेंगे, यहाँ पर हमें इस केक का बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना और यह बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी है, तो हम इसे बेक करेंगे, OTG में 180 डिग्री पर 15-20 मिन तक के लिए, अगर आप गैस पर बेक करना चाहते हैं, तो उसके बारे में पूरी डिटिल्स आपको वीडियो के नीचे देगए, डिस्रिप्शिन बॉक्स में मिल जाए इस बेस को हमें पहले ठंडा करना है, उसके बाद हम इसके आइसिंग करेंगे, तो इसी टिन के अंदर हम इसे ठंडा होने देंगे, कप्डे से ढख देंगे, ताकि अबलकुल भी ड्राय आउट नहीं हो, तो मैंने इसे आदे घंटे के लिए छोड़ दिया था, हमारा जो क पेस्ट्री स्पंच को इस तरी के से अनमोल कर लेंगे, और नॉर्मल पानी के साथ इसे हलका सा वेट कर लेंगे, ताकि एकदम सॉफ बना रहे है, हमारी तयार कीवी क्रीम को डाल करके एक हिस्से पर हम अच्छी तरह से फैला लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर पेस्ट्री ब और पेस्ट्री के पीसे रेडी हुए है, उपर से में आपर मेल्ट की हुई चॉकलेट की साथ इसको इस तरी के से डेकोरेट करेंगे, आप चाहें तो और यू बिस्केट के साथ में उपर से डेकोरेशन कर सकते हैं, तो यह बहुत ही जादा टीस्ट्री सभी बच्चों की छोड़े छोड़े क्यूब्स में cut कर लेंगे पनीर को cut करने के बाद इसको mix side रख लेंगे अब यहाँ पर मैने लिया है एक चोथाई कप जितना corn flow इसको एक खाली bowl में add करेंगे, साथ में add करेंगे तीन बड़ी चम्मा जितना मैदा साथ में add करेंगे आदे छोड़ी चम्मा चिली फ्लेक्स, साथ में हम डालेंगे red chili powder, salt अपने swat kenosar, origan हो add करेंगे साथ में डालेंगे black paper, सारी चीज़ों को mix करके इसमें डालेंगे, ginger garlic paste और साथ में थुड़ा सा fresh धनिया साथ में अची तरह से इन सारी चीज़ों को mix करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर हमारे कटे हुए पनीर के cubes को इसमें add करके अची तरह से powder वाले mixture के साथ में coat कर लेंगे ताकि पनीर के अंदर सारे flavors अची तरह से incorporate हो जाए पनीर के cubes को हमने अची तरह से coat कर लिया अब हम इसे dry वाले mixture में से इस तरीके से निकाल लेंगे हमें powder को छुटाना नहीं है इसके ओपर से बस हलका से इस तरीके से करके extra जो होगा वो निकाल देंगे उसके बाद हमें नियालाग रख लेंगे और हमारा जो यहाँ पर जो powder बच गया है उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल कर इसका एक बिल्कुल गाड़ा सा paste तयार कर लेंगे इस paste को बना करके हम एक side रख लेंगे और अब मैंने यहाँ पर लिये हैं थोड़ी से breadcrumbs coat की है पनीर के cubes को पहले इस liquid वाले mixture में डाल करके अच्छी तरह सी इस तरीके से coat करेंगे और coat करने के बाद फिर हम इसे breadcrumbs वाले मिक्रम में डाल करके अच्छी तरह से bread crumbs के साथ में coat कर लेंगे और इस तरह के से बना करके हम एक plate पर transfer करते जाएंगे इनको बना करके हम 15 मिट के लिए fridge में रखेंगे ताकि bread crumbs इसके उपर अच्छी तरह से set हो जाए उसके बाद हम इने deep fry करेंगे तो defry करने के लिए मैंने आपर oil को अच्छी तरह से medium गरम कर लिया है तेल अच्छी तरह से गरम होना चाहिए इससे bread crumbs इसके उपर से जादा नहीं निकलेगा तो कम गरम तेल में अगर आप fry करेंगे तो यह बहुत सदा oil सोग करेंगे इने हमें एकदम high medium flame पर अच्छी तरह से golden onion तक fry कर ले रहा है और यह बहुत ही कम टाइम में बनके तयार हो जाते हैं और यह बहुत क्रिस्पी बनके तयार होते हैं तो आप इस recipe को ज़रूर राए केज़े बच्चों हैं बड़े सभी को बहुत पसंद आती है तयार है हमारे बहुत ही ज़र टीस्टी पनीर नगेट चलिए बढ़ते हैं हमारे आज की next recipe की तरफ जहां पर हम तयार करेंगे सभी बच्चों के फेवरिट चॉकलेट डोनेट देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं चॉकलेट डोनेट बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया एक चॉटाई कप जितना लिए पॉम मिल किया नहीं हलका गुनगुना दूर इसमें हम अट करेंगे चीनी तो यहां पर मैंने तीन बड़े चमच इतना चीनी लिया है इस तरह के साक्टिवेट हो चुका है अच्छी तरह से इसमें bubble से form हो गये एक फॉतीर सा टेक्शर हो गया बस जब आफपाई़स इस तरह के से active हो जाए उसके बाद इसमें ऐड़ करेंगे दो खप जितना मैयदा अब हम इस dough में add करेंगे एक चम्मच इतना butter और butter की मदद से हम इसे अच्छी तरह से stretch and fold method से अच्छी तरह से stretch करेंगे ताकि इसके अंदर का जो gluten है वो अच्छी तरह से activate हो जाए यह step हम 5-10 minutes तक अच्छी तरह से repeat करेंगे जब तक यहांटा एकदम smooth नहीं हो जाता जब यहांटा एकदम चिकना हो जाएगा तब हम इसका एक ball बना करके इसको एक ball में रखेंगे उपर से थोड़ा सा oil लगा देंगे ताकि यह उपर से चिपचिपा नहीं हो और इसे हम rise होन पंच करते हुए निकाल देंगे और इसे एक बार इस तरीके से knock करके इसे counter top पे transfer कर लेंगे एक बिलन की मदद से हम इसको इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा बना लेंगे यानि की मोटी सी rooty के shape में इसको बना लेंगे उसके बाद हम इस बनाई हुई sheet से इस तरीके से donut के shape करेंगे डोनट बहुत साथा पतला नहीं बनाएं वरना इसका shape अच्छा नहीं आएगा तो इस तरीके से मोटा ही रखना है और इस तरीके से cut-uri की मदद से इसको इस तरीके से cut-कर लेंगे और यह हमारा perfect donut का shape बनके बिल्कुल तयार है अब हम क्या करेंगे इस सारे जो donut हम से के लिए छोड़ देंगे 15 मिट के बाद यह अपने size में फिर से double हो जाएंगे तो 15 मिट के बाद आप देख सकते हैं donut हमारे फिर से अची तरह से rise हो चुके है इनमें अची तरह से air बढ़ चुकी है अब हम क्या करेंगे इनको fry करने के process में चलते है तो fry करने के लिए मैं यह बहुत ही slowly series में bubbles आ रहे हैं और यह जैसे ही आप डालेंगे तेल में आप यह प्राइज हो जाता है इसी तरीके से हम एक से दू डूनट और डाल कर इसे बिलकुल low to medium flame पर ही fry करेंगे जब तक यह अची तरह से पकनी जाते और उपर से बढ़ी ऐसा गुल्ड कर नहीं आ दो बन आ रही हूँ तो मैंने आप ठूडसशी डाल को मिल्ट कर लिया है चॉक्लेट में तयार कि हुए डूनट को इस तरीके से डिप कर लेंगे हाफ और इसी तर grace इंघ कर लिया है जैसे चाहें आप उससपर से de cried कर सकते हैं चाई sugar spincal लगाए या पिर चाहें तो इवाइ के लिए कोई भी leftover cake sponge ले लें, मैंने आपर chocolate sponge इस्तिमाल किया है, आप चाहे तो vanilla cake हो, उसका कोई leftover sponge इस्तिमाल कर सकते हैं, या फिर चाहे तो market में जो available करेंगे binding के लिए chocolate ganache, अगर आपके पस ganache ready नहीं है, तो इसकी जगापर आप हर्शे syrup डाल सकते हैं, वो भी नहीं है, तो nutella डाल सकते हैं, वो भी नहीं है, तो peanut butter भी डाल सकते हैं, जो चीज़ आपके पस available हो, उससाब से इसमें डाल करके, इतना डालना है, बस इसमें एक अ चोटा सा ball सा बनने लगे, तो यहां पर देखें, मैंने दो बड़े चम्मा जितना chocolate ganache आट कर दिया, इसको डाल करके अच्छी तरह से mix कर लिया, और यह देखें, इसके चोट चोटी से balls बना लिए, अब इन balls के अंदर हम इस तरीके से एक lollipop stick सेट कर देंगे, और इनको इस तरीके से रख लेंगे, हम इने 15 मिट के लिए refrigerate करेंगे, ताकि यह stick इसके अंदर अची तरह से सेट हो जाए, इसी तरीके से हमने बागी के सारे cake pops बना करके उनको 15 मिट के लिए fridge में रख देंगे, उसकी बाद मैने यह आ पर लिया है, ता cup mouth chocolate जिसे हम double ball method से अची तर के लिए cake pops, बरन को डिप करने के बाद इस तरीके से excess chocolate को नीचे drip off हो जाने देंगे, उसकी बाद उपर से sugar sprinkles के साथ में इसको सजा लेंगे, किसी thermacol के उपर इस तरीके से stand कर लिए और 10 मिट के लिए आप इसे fridge में रख दें, ताकि यह अची तरह से chocolate इसके उपर सेट हो आपको कौन सी recipe सबसे ज़्यादा पसंद आई है, मुझे comment में लिखे ज़रूर बताएगा, जल्दी मिलती हो आपसे एक और नई recipe के साथ में, तब तक के लिए, बाई बाई, take care and happy children's day, Hare Krishna